नमस्कार, मैं शिवानी मांगवानी और आप देख रहे हैं नियूज लाइफ इंतजार खत्म, बिहार पहुचा मानसून, कई जिलों में हुई बारिश लंबे इंतजार के बाद दक्षिन पस्टिम मानसून बिहार पहुच गया है और पूर्णी अवे आसपास के जिलों में पहली बारिश हुई आज मानसून के पटना पहुचने की उमीद है अगले 48 घंटे में मानसून की बारिश पूरे प्रदेश में शुरू होने की संभावना है करीब एक सब्ता की देरी से दक्षिन पस्टिम मानसून बिहार पहुचा है वही चाइल्ड स्पेस्लिस्ट का कहना है कि बारिश के साथ ही चमकी बुखार के कहर में भी कमी आएगी हतियार कारोबारी संजेब भंडारी के ठिकानों पर CBI की रेड CBI ने भगोडे हतियार कारोबारी संजेब भंडारी के दिल्ली स्थित ठिकानों पर छापे मार कर एहम दस्तवेज जब्द किये है CBI इसे पहले भी संजेब भंडारी की संपतियों पर छापे डाल चुकी है CBI ने वायू सेना और रक्षा मंत्राले के अग्याद अधिकारियों संजेब भंडारी और स्यूजलेंड के कंपनी प्लांट सेयर क्राफ्ट के खिलाफ मामला दर्च किया है मेहुल चॉक्सी को भारत लाने के लिए एयर एम्बुलेंस भेजने को तयार E.D. करोडो रुपे की पंजाब नैशनल बैंक घॉटाला की आरोपियों में से एक मेहुल चॉक्सी के मामले में E.D. ने मुंबई के अदालत में जवावी हलपनामा दाखिल किया है इसमें कहा गया है कि चिकिस्सा कारणों से अदालत को गुमराहा किया जा रहा है ताकि मामले की सुनवाई को टाला जा सके E.D. ने बताई कि मेहुल चॉक्सी को एंटीगुआ ने भारत लाने के लिए चिकिस्सा विशेश यग्यों के साथ एयर एम्बूलेंस भेज सकते है H-1B वीजा मामले में भारत को राहत देगा अमेरिका अमेरिकी विदेश मंत्री माइक पॉम्पियो अपनी भारत यात्र के दोरान सुनिश्चित करेंगे कि H-1B वीजा की संख्या सेमित करने की योजना नहीं है एक अमेरिकी अधिकारी ने कहा कि डेटा को स्थानी अस्तर पर रखने पर जोड़ देने वाले देशों के लिए H-1B वीजा की संख्या सेमित करने की कोई योजना नहीं है वीजा कारेकरम की समिक्षर डेटा के मुक्त प्रभा पर भारत के साथ चल रही बात चीज से अलग है F-ATF की चैतावनी के बाद भारत ने पाकिस्तान को दी नसीहत आतंकी फंडिंग रोकने के लिए बनी अंतरास्ट्रे एजनसी फाइनेंशियल एक्षन टाक्स फोर्स की पाकिस्तानी को चैतावनी के बाद भारतिय विदेश मंतराले ने कहा कि हम उमीद करते हैं कि पाकिस्तान सितंबर तक की समय सीमा के भीतर पूरी तरह से F-ATF एक्षन प्लान को प्रभावी धंग से लागू करेगा आतंकीों के खिलाफ एक्षन जरूरी है चाहे इसका नियंतर दुनिया के किसी भी इलाके में हो F-ATF की निगरानी सूची से बहार आने के लिए चाहिए 15 देशों का समर्थन F-ATF की निगरानी सूची से बहार आने के लिए पाकिस्तान को 36 सदस्यों में से कम से कम 15 देशों का समर्थन चाहिए F-ATF की अगली बैठक अक्टूबर में होगी उस बैठक में फिर पाकिस्तान द्वारा आतंकी फंडिंग रोकनी के लिए उठाये गए कदमों की समिक्षा होगी वही अमेरिका, ब्रिटेन, फ्रांस जैसे देशों ने पाकिस्तान में जारी आतंकी संघटनों की वित्या गति विदियो पर चिंता जताई है पाकिस्तान को लग सकता है 100 अरब डॉलर का जटका FATF ने पाकिस्तान को 25 मानक दिये थे जो उसे निगरानी सूची से बहार लाने के लिए पूरे करने थे लेकिन पाकिस्तान इसमें से केवल 2-3 मानकों को ही पूरा कर पाया है प्रधान मंतिर इमरान खान और विदेश मंतिर शाह महमूत कुरेशी FATF की काली सूची में आने की संभावना के प्रती देश को आगह कर चुके है कुरेशी ने कहा था कि इससे देश की अर्थ वस्ता को 10 अरब डॉलर का जटका लगेगा भायत में जल्दी ही BS6 स्कूटर लांच करेगी हॉंडा एक्टिवा हॉंडा एक्टिवा ने हाली में एक्टिवा का फैसलिफ्ट मॉडल पेश किया है जो नए BS6 इंजन से लेस है वही अब कंपनी एक्टिवा को और ज़्यादा स्मार्ट करने में लगी है और इसके नेक्स जनरेशन मॉडल को लांच करने की तैयारी में है नए हॉंडा एक्टिवा 6G में कनेक्टिविटी फीचर पर ज़्यादा ध्यान दिया जाएगा इसमें एडवांस डिजिटल इंस्टूमेंट, क्लस्टर, स्मार्टफोन, कनेक्टिविटी और कॉल अलर्ट सिस्टम जैसे कई फीचर्स मिल सकते हैं विश्व कप में हसन अली ने किया भारत की जीत का समर्थन पाकिस्तान के तेज गैंदबाज, हसन अली ने एक भारतिय फैन की हां में हां मिलाते हुए टीम इंडिया के वर्ल्ड कप जीतने की दुआ मांगी इसे कुछ देर बाद ही विवाद बढ़ने पर हसन अली ने अपने ट्विट को डिलीट कर दिया पाकिस्तान के खिलाफ मिली जीत के बाद एक भारतिय फैन ने अपनी टीम को जीत के बढ़ाई देते हुए ट्विट किया था और टीम से वर्ल्ड कप जीत कर लाने को कहा था फिल्म ब्रह्मासर में रनवीर, कपूर और आलिया भट एक साथ नज़र आएंगे जबकि टीवी की नागिन मौनी रॉय भी एहम रोल में नज़र आएंगी मौनी रॉय इस फिल्म में मुख्य विलेन का किरदार निभा रही है मौनी रॉय ने कहा कि मैं इस रोल को लेकर काफी उससाहित हूँ मौनी ने कहा कि डारेक्टर आयान मुखर जी ने नागिन में कुछ ऐसा देखा जिससे उन्हें लगा कि मैं विलेन किरदार कर सकती हूँ आज के लिए बस इतना ही कल फिर आजिरोंगे नई खबरों के साथ तब तक देखते रहां और सब्सक्राइब करें क्युक्त देखएब करें